नमस्कार, आप देख रहे हैं skynet TV India. पेश आज के मुख्य समाचार।
मध्य प्रदेश में विधानसभा चुनाव की तारीखों के ऐलान के साथ ही आचार संहिता लागू हो गई है, जिसका असर आम नागरिकों के अलावा नेताओं और सरकारी कर्मचारियों पर देखने को मिलेगा। इसी बीच खबर आई है कि चुनाव को ध्यान में रखते हुए अधिकारी कर्मचारियों के अवकाश पर तत्काल प्रभाव से प्रतिबंध लगा दिया गया है। अब ये सभी कर्मचारी कलेक्टर की अनुमति से ही छुट्टी ले सकेंगे। दिल्ली शराब नीति घोटाले में गिरफ्तार आम आदमी पार्टी के राज्यसभा सांसद संजय सिंह की रिमांड कोर्ट ने तीन दिन के लिए बढ़ा दी है। ईडी ने मंगलवार को पाँच दिन की रिमांड पूरी होने के बाद दोबारा उन्हें कोर्ट में पेश किया। जांच एजेंसी ने कोर्ट को बताया कि संजय सिंह के खिलाफ घूस मांगने के सबूत हैं, वे हिरासत में सवालों के सही जवाब नहीं दे रहे, जांच में भी सहयोग नहीं कर रहे। जब उनसे फोन के डेटा के बारे में पूछा गया तो उन्होंने संतोषजनक जवाब नहीं दिया। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने हैदराबाद में कहा कि पहले लोग कहते थे कि धारा 370 को हाथ लगाओगे तो खून की नदियां बह जाएंगी। नदियां तो छोड़िए, अब किसी की कंकड़ उठाने की भी हिम्मत नहीं है। राम मंदिर को लेकर 550 सालों तक लाखों लोगों ने आंदोलन किया। पीएम मोदी ने वहां राम मंदिर बनाने के लिए भूमि पूजन कर दिया। अगले साल भक्त मंदिर में भी दर्शन कर सकेंगे। इजराइल और हमास के बीच आज जंग का चौथा दिन है। हमास ने गाजा से 7 अक्टूबर को इजराइल पर हमला किया था। इसके साथ ही उसके लड़ाकों ने इजराइल से डेढ़ सौ से ज़्यादा लोगों को बंधक बना लिया। इजराइल ने गाजा पर जवाबी हमले में अब तक करीब 1707 जगहों को निशाना बनाया। इस दौरान उसने कई मस्जिदों पर भी हमला किया। हमास के खिलाफ जंग के चौथे दिन इजराइल के पीएम बेंजामिन नेतन्याहू ने प्रधानमंत्री Narendra Modi को फोन किया। इस दौरान उन्होंने पीएम मोदी को जंग के बारे में पूरी जानकारी दी। इसके बाद पीएम ने ट्वीट कर कहा कि भारत के लोग इस मुश्किल घड़ी में इजराइल के साथ हैं, हम हर तरह के आतंकवाद के खिलाफ हैं। आम आदमी पार्टी के एक और नेता के खिलाफ ईडी ने कार्रवाई शुरू कर दी है। मंगलवार सुबह ईडी ने अमानतुल्लाह खान के घर पर छापा मारा। ये कार्रवाई मनी लॉन्ड्रिंग से जुड़े एक केस में की जा रही है। ईडी ने ये कार्रवाई दिल्ली एंटी करप्शन ब्यूरो की तरफ से दाखिल दो एफआईआर के तहत की है। ये एफआईआर दिल्ली वक्फ बोर्ड में नौकरियों में अनियमितताओं से जुड़ी है। अमानतुल्लाह खान वक्फ बोर्ड में चेयरमैन है। ओडिशा के पुरी में जगन्नाथ मंदिर जाने वाले श्रद्धालुओं को अब ड्रेस कोड फॉलो करना होगा। मंदिर प्रबंधन ने सोमवार को बताया कि अगले साल एक जनवरी से ड्रेस कोड लागू किया जाएगा। ड्रेस कोड के बारे में श्रद्धालुओं को आज से ही जागरूक किया जाएगा। ड्रेस कोड लागू होने के बाद लोग जगन्नाथ मंदिर में हाफ पैंट, कटे फटे जीन्स, स्कर्ट और स्लीवलेस कपड़े पहनकर नहीं जा सकेंगे। मंदिर की नीति सब कमेटी की मीटिंग में यह फैसला लिया गया है।
विधानसभा चुनाव की आचार संहिता लगने से ठीक पहले सरकार ने ताबड़तोड़ फैसले किए हैं। सीएम अशोक गहलोत ने आचार संहिता लगने से दो घंटे पहले तेईस हजार करोड़ रुपए से ज़्यादा की मंजूरी दी है। नए बनाए गए बोर्डों में अध्यक्ष और मेंबरों की नियुक्तियाँ की गई हैं। कई बोर्ड अध्यक्षों ने तो आदेश निकलने के तत्काल बाद ज्वाइन भी कर लिया। कुछ के आदेश तो आचार संहिता लगने से कुछ देर पहले ही निकले हैं। हाल ही में की गई लोक लुभावन घोषणाओं के आदेश भी आज ही जारी किए गए हैं। इंदौर के Shri Vaishnav institute of management के 20 वर्षीय छात्र की हार्ट अटैक से मौत हो गई। कबड्डी मैच सिलेक्शन राउंड में उसे उल्टी हुई, इसके बाद वह बेसुध होकर गिर गया। टीचर्स और साथी उसे तुरंत अस्पताल लेकर पहुंचे, जहां डॉक्टरों ने उन्हें मृत घोषित कर दिया। कल दिन भर की प्रमुख खबरों के साथ फिर मिलते हैं, तब तक के लिए शुभ रात्रि।